Hello everyone, welcome to the channel Tutor Box. और आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे Inverse Agonist की definition. देखिए Inverse Agonist क्या होता है, ये Agonist के अपोजिट एक्शन करता है। ये जिस भी साइड से, जिस Receptor से बाइंड करेगा वहां पर ये Agonist के अपोजिट एक्शन देगा। तो यहाँ पर हम Inverse Agonist को समझने की कोशिश करेंगे। देखिए काफ़ी कम एग्जाम्पल होते हैं जहाँ पर कि Inverse Agonist बाइंड होते हैं। Inverse Agonist के Receptor पर बाइंड होने के लिए क्या ज़रूरी होता है? Inverse Agonist के लिए बाइंड होने के लिए ये ज़रूरी होता है कि जो Receptor है वो कॉन्स्टिट्यूटिवली एक्टिव हो या फिर टोनिकली एक्टिव हो। तो यहाँ पर देखिए इसका एग्जाम्पल क्या है, जैसे कि हमारे पास में बेंजोडाइजेपिन Receptor है। अब देखिए ये हमारी स्ट्रक्चर है बेंजोडाइजेपिन Receptor की, और ये बेंजोडाइजेपिन जो Receptor है ये कॉन्स्टिट्यूटिवली एक्टिव होता है या टोनिकली एक्टिव होता है। अब बेंजोडाइजेपिन Receptor पर बेंजोडाइजेपिन बाइंडिंग साइट्स होती हैं। तो ये देखिए यहाँ पर अल्फा साइट हो गई और ये हो गई हमारी गामा साइट। तो जो अल्फा साइट है उस पर हमारा देखिए यहाँ पर क्या बाइंड हो गया, बेंजोडाइजेपिन Receptor जो कि अल्फा साइट है उस पर हमारा क्या बाइंड हो गया, ये ऑरेंज कलर में डाइजेपाम बाइंड हो गया। अब डाइजेपाम क्या है, इसका Agonist है। तो जो Agonist होता है जैसे ही Agonist बाइंड करेगा, Agonist बाइंड करने के बाद में क्या होगा, ये जो हमारा चैनल है ये क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद में यहाँ पर देखिए ये क्लोराइड का इन्फ्लक्स होगा। अब क्लोराइड का इन्फ्लक्स होगा, ये क्लोराइड जो है आपका मूव कर जाएगा। अब मूव कर गया तो इसके बाद में जो है गाबा जो है उसका हाइपरपोलराइजेशन होगा। इससे क्या होगा, न्यूरॉन्स की जो फायरिंग है वो कम हो जाएगी। तो यहाँ पर कन्वल्जन्स कम हो जाएंगे। अब हम समझते हैं कि Inverse Agonist अगर बाइंड होता है तो Inverse Agonist हमारा ये वाली साइट है, यहाँ गामा साइट है, और गामा साइट पर ये जो रेड कलर का मॉलिक्यूल है ये हमारा Inverse Agonist है, मतलब कि ये डीएमसीएम मॉलिक्यूल है। अब डीएमसीएम मॉलिक्यूल जब बाइंड हो रहा है तो वो क्या करता है, इस चैनल को क्लोज कर देता है। अगर ये चैनल क्लोज हो जाएगा तो क्लोराइड जो मॉलिक्यूल है वो जो है इससे मूव नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पर गाबा का हाइपरपोलराइजेशन नहीं होगा। अगर गाबा का हाइपरपोलराइजेशन नहीं होगा तो इस साइड से जो है न्यूरॉन की फायरिंग जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। Agonist में फायरिंग डिक्रीज हो रही थी और Inverse Agonist में फायरिंग जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। अगर Inverse Agonist में फायरिंग इंक्रीज हो जाएगी तो यहाँ पर जो है कन्वल्जन्स होंगे। क्लियर? तो यहाँ पर देखिए Agonist जब डाइजेपाम, जब बेंजोडाइजेपिन Receptor अल्फा साइड पे बाइंड हो रहा था तब क्या हो रहा था, न्यूरॉन की फायरिंग डिक्रीज हो रही थी।
और फायरिंग डिक्रीज होने से कन्वर्जेंस नहीं आ रहे थे। अब उस Inverse Agonist बाइंड हो रहा है रेड कलर वाला, तो ये उसका अपोजिट एक्शन दे रहा है और फायरिंग को इंक्रीज कर रहा है, इसलिए कन्वर्जेंस आ रहा है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि एगोनिस्ट के बाइंड होने पर क्या होगा और, और Inverse Agonist के बाइंड होने पर क्या होगा। क्लियर एवरीवन? आई होप आप लोगों को Inverse Agonist की definition समझ में आई होगी।